Class 11 chapter number 7 trigonometric ratios of compound angle, trigonometric ratios of compound angle MCQs RD Sharma का फर्स्ट एमसीक्यू है the value of sine square 75 degree minus sine square 15 degree. तो हमको इसकी वैल्यू बतानी है, क्या है, sine square 75 degree minus sine square 15 degree. Okay, तो sine square A, sine square A minus sine square B क्या होता है, this is sine A plus B into sine A minus B. क्या होता है, sine square A minus sine square B is sine A plus B into sine A minus B. तो देखिए यहाँ पे क्या है, ए ये है और ये बी है, इसके ऊपर ये sine square A minus sine square B, तो ए के जगह है आपका 75 डिग्री और बी के जगह है 15 डिग्री। तो आप यही करो, क्या हो जाएगा, sine 75 degree plus 15 degree into sine 75 degree minus 15 degree. तो sine 75 degree plus 15 degree will be sine 90 degree into sine 75 degree minus 15 degree is sine 60 degree. अब sine 90 degree is 1 and sine 60 degree is square root of 3 upon 2. तो ये हो जाएगा 1 into square root of 3 upon 2, तो square root of 3 upon 2. तो आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 है, if A plus B plus C equal to 180 degree then secant A into cos B cos C minus sine B sine C is equal to, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, secant A into cos B cos C minus sine B into sine C. अब देखिए हमारे पास cos B cos C minus sine B sine C, ये होता है cos B plus C। क्या होता है, cos B plus C। तो आप इसको cos B plus C लिख दीजिए, cos B plus C। अब देखिए आपको क्या दे रखा है कि A plus B plus C is 180 degree. आपको B plus C चाहिए तो आप A को उधर भेज दो, B plus C will be 180 degree minus A. Okay, 180 degree minus A. अब देखिए आपको क्या चाहिए, cos, cos B plus C, तो आप दोनों सा, दोनों तरफ क्या करिए, कॉस लगा दीजिए। Cos B plus C equal to cos 180 degree minus A. अब देखिए cos 180 degree minus theta क्या होता है, ये minus cos theta. 180 degree minus theta second quadrant में आता है, और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस जो होता है ना वो नेगेटिव होता है, नेगेटिव और 180 डिग्री मतलब आप ऐसा समझो कि ये है 0 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री। 180 डिग्री में अगर आप कुछ माइनस करोगे तो वो कहाँ पे आएगा, सेकेंड क्वाड्रेंट में आएगा, और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव। अब देखिए 180 डिग्री को आप ऐसा ले सकते हो ना, टू इंटू नाइन्टी, और टू क्या है, इवन मल्टीपल है 90 का, इसलिए नेगेटिव और कॉस थीटा, मतलब ऐसा आ जाता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस कॉस ए। तो आप कॉस बी प्लस सी को क्या लिख सकते हो, माइनस कॉस ए लिख सकते हैं। माइनस को बाहर कर दीजिए, ये हो जाएगा secant A into cos A. अब आपको पता है कि कॉस ए जो होता है ना वो रेसिप्रोकल होता है सीकेंड ए का होता है। आप सीकेंड ए को इधर भेज दीजिए, तो हो जाएगा cos A into secant A equal to one, तो ये पूरा वन के बराबर हो जाएगा, तो ये माइनस वन हो जाएगा। ओके, तो आपका ये भी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है tan twenty degree plus tan forty degree plus square root of three tan twenty degree tan forty degree is equal to, हमको इसकी वैल्यू बतानी है। अब देखिए इस केस में मैंने क्या बताया था कि आपको कंसिडर करना है tan, इन सब में सबसे जो बड़ा हो ना वो कंसिडर करो। लेकिन आप देखो ये फोर्टी डिग्री है, उसके सिवाय आपको कोई भी नज़र नहीं आ रहा, आपको सिर्फ दो ही एंगल नज़र आ रहे हैं, तो आप अभी कंसिडर मत करो। टेन यहाँ पे कंसिडर के लिए गैप छोड़ दीजिए और यहाँ पे ऐसा लिख दीजिए फोर्टी डिग्री और ट्वेंटी डिग्री। क्लियर है? यहाँ तक देखिए दो डिग्री आपको नज़र आ रहे थे, यहाँ लिख दिए। अब देखिए इस केस में आप क्या करो, देखिए आपको ये भी नहीं पता है कि बीच में प्लस होगा कि माइनस होगा, तो आप ऐसा देखो ध्यान से, तो टेन सिक्सटी डिग्री आपका क्या होता है, tan sixty degree is square root of three, यही तो होता है। तो आप स्क्वायर रूट ऑफ थ्री को क्या लिख सकते हो, मतलब ऐसा आप इस चीज़ को लिख सकते हो, tan twenty degree plus tan forty degree plus tan sixty degree, tan forty degree, sorry tan twenty degree और टेन फोर्टी डिग्री। देखिए तो सबसे हाई, सबसे बड़ा वाला एंगल क्या हो गया, सिक्सटी डिग्री, तो आप वही कंसिडर कर लो और उसको जो बचे हुए दो एंगल है उसके सम या सब्ट्रैक्ट में लिखिए। तो देखिए फोर्टी डिग्री प्लस ट्वेंटी, अगर बीच में माइनस लगाएंगे तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी डिग्री, तो ये सिक्सटी डिग्री के इक्वल तो बिल्कुल भी नहीं है, तो इसलिए आप क्या करो ब्लेस में प्लस लगा दीजिए, forty degree plus twenty degree sixty degree. अब देखिए नेक्स्ट आपको क्या करना होता है, इस, इसमें टेन ए प्लस बी लगाइए। टेन ए प्लस बी क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, clear. तो ये टेन ए प्लस बी बन रहा, तो आप यहाँ पे लगाओ tan forty degree plus tan twenty degree upon one minus tan forty degree tan twenty degree. अब देखिए टेन सिक्सटी डिग्री वैल्यू तो स्क्वायर रूट ऑफ थ्री, तो आप स्क्वायर रूट ऑफ थ्री लिख दो वापस से। अब आप इस टर्म को इधर मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये हो जाएगा square root of three into one minus tan forty degree tan twenty degree equal to tan forty degree plus tan twenty degree. आप मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा square root of three minus square root of three tan forty degree tan twenty degree equal to tan forty degree plus tan twenty degree. अब देखिए अब, अब इस टर्म को इधर शिफ्ट कर दीजिए, ये हो जाएगा square root of three equal to tan forty degree plus tan twenty degree plus square root of three tan forty degree tan twenty degree. तो देखिए इस चीज़ की वैल्यू आपका क्या है, स्क्वायर रूट ऑफ थ्री, तो आप स्क्वायर रूट ऑफ थ्री पे ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, if tan A equal to A upon A plus one and tan B equal to one upon two A plus one, then the value of A plus B is. देखिए आपका दोनों चीज़ tan में दे रखा है, इसलिए ना आप क्या करो सीधा सीधी tan consider कर लीजिए, consider tan A plus B. देखिए हमने tan A plus B ही क्यों कंसिडर करा, देखिए ए प्लस बी तो आपको एंगल में था, इसलिए एंगल तो आपका ए प्लस बी होगा ही होगा, और दूसरा हमने tan में इसलिए कंसिडर करा क्योंकि tan में हमको दे रखा है, इसलिए। तो आप tan A plus B लगा दीजिए। देखिए tan A plus B क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus one minus tan A tan B. Okay, अब देखिए tan A क्या है, tan A is A upon A plus one और tan B है one upon two A plus one upon one minus tan A. Tan A is A upon A plus one into tan B, tan B is one upon two A plus one. Clear है? अब आप यहाँ तक क्या किए, अब आप यहाँ से क्या करो, एलसीएम ले लीजिए। क्या करिए, एलसीएम लीजिए। तो ये टर्म इधर मल्टीप्लाई होगा और ये टर्म इधर, तो ये हो जाएगा A two A plus one plus A plus one upon A plus one into two A plus one upon में ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये दोनों टर्म, तो ये हो जाएगा A plus one two A plus one minus A upon A plus one into two A plus one. यहाँ तक हो गया। अब देखिए ये पूरा टर्म और ये पूरा टर्म कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, आप मल्टीप्लाई करके लिख लीजिए two A square two A square plus A plus A plus one upon, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा two A square plus A plus two A plus one minus A. तो ए से ए कैंसल, ऊपर हो जाएगा two A square plus two A plus one upon two A square two A plus one. ये पूरा टर्म और ये पूरा टर्म कैंसल, क्या बना, वन बन गया। तो आपका क्या हो गया, tan A plus B equal to one. क्या हो गया, tan A plus B equal to one. अब आपको पता है कि टेन पाई बाय फोर क्या होता है, tan pi by four is one. तो आप इसको वन, मतलब आप वन को क्या लिख सकते हो, टेन पाई बाय फोर, तो इसको आप टेन पाई बाय फोर लिख दो। तो ये टेन, ऐसा समझिए कि ये टेन और ये टेन कैंसल, तो ए प्लस बी आपका क्या आ जाएगा, पाई बाय फोर आ जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ओके, Question number five है, if three sine theta plus four cos theta equal to five then four sine theta minus three cos theta equal to, तो हमको इसकी वैल्यू दे रखा है, आपको इसकी वैल्यू बताना है। तो आप क्या करो, three sine theta, three sine theta plus four cos theta equal to five, मतलब three sine theta plus four cos theta equal to five. तो आप इसको इधर भेज दीजिए तो ये हो जाएगा three sine theta equal to minus five minus four cos theta. अब आप क्या करो, स्क्वेयरिंग कर दीजिए, तो ये हो जाएगा थ्री साइन थीटा का whole square equal to five minus four cos theta का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा नाइन साइन स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा फाइव का square twenty five minus two A B, तो ये हो जाएगा minus two into five into four cos theta, तो ये हो जाएगा four into five twenty and twenty into two forty, forty cos theta और प्लस इसका square that is sixteen cos square theta. अब देखिए सभी टर्म को आप कॉस में कन्वर्ट कर लो, क्यों? क्योंकि देखिए ना यहाँ पे कॉस थीटा, यहाँ पे कोसेक स्क्वायर थीटा, अगर हम इसको भी कॉसेक स्क्वायर मतलब कॉस के टर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं ना तो हम इजीली मतलब ये क्वाड्रेटिक बन जाएगा कॉस में, उसके बाद हम कॉस की वैल्यू निकाल सकते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की मदद से। तो आप यहाँ पे यही करो, देखिए cos square theta plus sine square theta क्या होता है, वन के इक्वल होता है, तो यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, one minus cos square theta. तो यहाँ पे अप्लाई कर दो, one minus cos square theta equal to twenty five minus forty cos theta plus sixteen cos square theta. ये हो जाएगा nine minus nine cos square theta equal to twenty five minus forty cos theta plus sixteen cos square theta. यहाँ तक कर लिया। अब इस नाइन को इधर शिफ्ट करेंगे तो ये बनेगा sixteen cos square theta plus nine cos square theta, this will be twenty five cos square theta. और ये ट्वेंटी फाइव इधर आएगा, मतलब नाइन इधर आएगा, तो ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन हो जाएगा, that is sixteen. तो हम इस टर्म को पहले लिखेंगे और उसके बाद ज़ीरो लिख देंगे, मतलब इसको ऐसा लिख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, twenty five cos square theta minus forty cos theta plus sixteen equal to zero, ये बन गया। अब आप क्या करो, मिडिल टर्म स्प्लिट कर लो, तो ये बनेगा 25 को 16 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये हो जाएगा 30 का 3, 400 बन जाएगा। तो आप इसको ऐसा लिख दो, 20 cos theta minus 20 cos theta. देखिए जब इसको आप सॉल्व करोगे ये माइनस फोर्टी कॉस थीटा भी आएगा और जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो 40 कॉस स्क्वायर थीटा भी आ जाएगा। ओके, तो ये करेक्ट। आप यहाँ से 5 कॉमन ले लीजिए, 5 कॉस थीटा कॉमन लीजिए, तो ये हो जाएगा 5 कॉस थीटा माइनस 4, और यहाँ से आप माइनस फोर कॉमन ले लो, ये बनेगा 5 कॉस थीटा माइनस 4। तो ये बन गया 5 कॉस थीटा माइनस 4 कॉमन लीजिएगा, ये 5 कॉस थीटा माइनस 4 ही बन जाएगा। तो यहाँ से आपका 5 cos theta minus 4 equal to 0, तो कॉस थीटा हो जाएगा आपका 4 अपॉन 5। कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो बेस 4 हाइपोटेनस 5, तो ये आपका 3 हो जाएगा। आप यहाँ पे पीजीटी लगा लेना, पीजीटी लगाइए तो क्या होगा, H square equal to P square plus B square. Okay, तो 5 का स्क्वायर, पी स्क्वायर तो आपको चाहिए रहेगा, और 4 का स्क्वायर, तो हो जाएगा 25 minus 16 equal to P square, P square equal to 9, तो पी आपका 3 आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से ये आपका 3 हो गया। अब आप क्या करना, आप साइन थीटा, देखिए कॉस थीटा आपका ये हो गया, साइन थीटा क्या हो जाएगा, sine theta is perpendicular upon hypotenuse, तो परपेंडिकुलर मतलब ये आपका एंगल थीटा है, परपेंडिकुलर 3 हाइपोटेनस 5, तो ये आपका साइन थीटा आ गया। अब देखिए आपको साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू मिल गई, आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, आपका सॉल्यूशन आ जाएगा, that is 4 into three upon five minus minus three into three upon five, four है ना, हाँ यहाँ पे फोर आएगा। तो देखिए ये हो जाएगा twelve upon five minus twelve upon five, तो ये टर्म और ये टर्म कैंसिल, आंसर में आपका ज़ीरो आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्लियर है? तो बेसिकली हम इस इक्वेशन को इस तरह से ही सॉल्व करते हैं। तो आप याद रख सकते हो कि आप एक टर्म को इधर शिफ्ट कर दीजिए, उसके बाद स्क्वायरिंग कर लीजिए और सारे को एक में कन्वर्ट कर दीजिए, या तो कॉस में या तो साइन में। वहाँ से आपकी कॉस और या तो फिर साइन की वैल्यू आ जाएगी, आप वहाँ से फिर जो जिसकी वैल्यू आ गई उसके बाद ट्रायंगल लगा के आप दूसरी की वैल्यू निकाल सकते हो, उसके बाद वहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, if in a triangle ABC tan A plus tan B plus tan C equal to six then cot A cot B cot C की वैल्यू। देखिए ट्रायंगल ABC, तो इन ट्रायंगल ABC क्या होता है, A plus B plus C हमारा वन एटी डिग्री बराबर होता है, होता है ना, sum of all angles of a triangle is one eighty degree, तो A plus B plus C is one eighty degree. मतलब हमको ये चीज़ गिवन है, इनडायरेक्टली हमको ये चीज़ गिवन है। तो आप क्या करो, कंसिडर कर लो। देखिए जब भी टैन में दिखे ना तो बेसिकली आप या ऐसा कंसिडर कर लो टैन ए प्लस बी, आप क्या कंसिडर करो, टैन ए प्लस बी। अब ये कैसे हमने कंसिडर करा, तो आप थोड़ा सा सोच सकते हो ना कि हमको ए और बी तो चाहिए और दोनों में टैन में था तो टैन में, लेकिन इस सी का क्या होगा। देखिए सी का हमको रिलेशन पता चल गया है। देखिए ए प्लस बी है ना, तो आप ए प्लस बी को ये भी तो लिख सकते हो one eighty degree minus C, okay. इसलिए हमने tan A plus B consider करा, तो वहाँ से हमारा सी भी आ जाएगा, तो हमारा तीनों एंगल आ गया। क्लियर। अब देखिए हम्म टेन ए प्लस बी क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, okay. अब देखिए अभी हमने बोला ए प्लस बी को हम क्या लिख सकते हैं, one eighty degree minus C, तो हो जाएगा tan one eighty degree minus C, तो हो जाएगा tan A plus tan B upon one minus tan A tan B.
आप दोनों तरफ टेन लगा दो तो ये हो जाएगा tan A plus B equal to tan one eighty degree minus tan one eighty degree minus theta, ये क्या होता है, माइनस टेन थीटा होता है, तो ये हो जाएगा माइनस टेन सी। अब आप बोलोगे ये माइनस टेन थीटा क्यों होता है, देखिए ये है आपका ज़ीरो डिग्री, ये नाइन्टी डिग्री और ये one eighty degree. One eighty degree में से आप कुछ माइनस कर रहे हो तो वो कहाँ पे आएगा, यहीं पर आएगा। वन एटी डिग्री में आप कुछ माइनस करोगे वहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए टेन जो होता है वो सेकेंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, तो आपने नेगेटिव लगा दिया। अब वन एटी डिग्री क्या है, वन एटी डिग्री को आप टू इंटू नाइन्टी डिग्री लिख सकते हो, और टू क्या है, टू is even, तो इवन मल्टीपल ऑफ नाइन्टी डिग्री रहता है, तो क्या होता है, सेम आ जाता है, मतलब टेन थीटा। क्लियर। तो इसलिए हम इसको टेन सी लिख दीजिए। देखा, इसीलिए हमने यहाँ पे ना ए प्लस बी कंसिडर करा था। अब तो क्लियर हो गया ना कि अगर हमने अगर ए प्लस बी नहीं कंसिडर करेंगे ना तो यहाँ पे मतलब हम बी प्लस सी भी कंसिडर कर सकते हैं, सी प्लस ए भी कंसिडर कर सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हम दो का सम इसलिए कंसिडर करेंगे क्योंकि दो के सम से हम तीसरा, तीसरा ला सकते हैं इसके मदद से। Clear. Tan A plus tan B, आप इसको इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए into one minus tan A tan B. अब मल्टीप्लाई कीजिए तो ये हो जाएगा minus tan C plus tan A tan B tan C. देखिए ये माइनस और ये माइनस माइनस प्लस, तो हो गया tan A tan plus tan B. अब आप इस टर्म को इधर शिफ्ट कर दीजिए तो हो जाएगा tan A plus tan B into tan B into tan C is equal to tan A plus tan B plus tan C. अब देखिए इस चीज़ की वैल्यू आपको सिक्स दे रखी है, तो आप यहाँ पे सिक्स रिप्लेस कर दो, tan A tan B into tan C is six. अब आपको पता है कि tan theta is one upon cot theta, ये तो आपको पता है, तो इस चीज़ को आप क्या लिख सकते हो, one upon cot A, one upon cot B, one upon cot C equal to six. अब आप जब रेसिप्रोकल करोगे तो ये हो जाएगा cot A cot B cot C equal to one upon six.
तो cot A cot B cot C की वैल्यू वन अपॉन सिक्स, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, tan three A minus tan two A minus tan A, ये किसके इक्वल है? देखिए अब आपको मैंने ये क्वेश्चन करने का तो तरीका बताया ही है, ये आप कंसिडर कर लो, consider consider tan three A, जो सबसे बड़ा वाला एंगल है वही कंसिडर कीजिए, और जो बचे हुए दो एंगल है ना, देखिए टू ए और ए है, टू ए और ए। अब देखिए बीच में माइनस लगाओगे तो क्या हो जाएगा, two A minus A that is A, तो ए तो यहाँ बिल्कुल नहीं है, थ्री है, तो आप बीच में प्लस लगा दो। अब आप क्या करो, यहाँ पे फॉर्मूला लगाओ tan A plus tan B का। तो tan A plus tan B क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B होता है। क्लियर है? तो आप यहाँ पे यही लगाओ, ये हो जाएगा tan two A plus tan A upon one minus tan two A into tan A, तो ये हो जाएगा tan three A equal to this. अब आप इस टर्म को इधर मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये हो जाएगा tan three A into one minus tan two A into tan A equal to tan two A plus tan A. Clear है? अब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा tan three A minus tan three A into tan two A into tan A equal to tan two A plus tan A. अब आप इस दोनों टर्म को इधर शिफ्ट कीजिए और इसको इधर शिफ्ट कर दीजिए, तो ये हो जाएगा tan three A minus tan two A minus tan A equal to tan three A tan two A tan A. तो देखिए आपको इसी की वैल्यू तो चाहिए थी, ये क्या है tan three A tan two A tan A, आपको ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, Next question number eight है, if A plus B plus C equal to one eighty degree then tan A plus tan B plus tan C upon one upon tan A tan B tan C. देखिए अभी जो आपने क्वेश्चन नंबर सिक्स में करा ना, tan A plus B plus C की वैल्यू निकाली, उसमें बस इतना था ना कि उसमें लिखा हुआ था कि in triangle A B C, और यहाँ पे ये कंडीशन दे रखा है, और फिर हमने ट्रायंगल से तो यही कंडीशन बनाया था, तो बस आप यहाँ पे भी यही कर दो, कंसिडर कर लीजिए, consider tan A plus B consider कीजिए, ये क्या हो जाएगा tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. Okay, अब देखिए A plus B plus A is one eighty degree, तो ए प्लस बी को आप क्या लिख सकते हो, ए प्लस बी को आप लिख सकते हो one eighty degree minus C. अब आपको टेन चाहिए ना, तो आप दोनों तरफ टेन लगा दीजिए, tan A plus B equal to tan one eighty degree minus C, इतना तो कर सकते हो। अब देखिए tan pi sorry one eighty degree minus theta is minus tan theta. देखिए ऐसा क्यों होता है, ये आपका zero degree, ninety degree, one eighty degree. अब देखिए one eighty degree minus theta, one eighty degree minus theta मतलब वन एटी डिग्री में आप कुछ माइनस कर रहे हो तो वो कहाँ पे आएगा, वो यहाँ पर आएगा। और टेन सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो आप नेगेटिव लगा दो। और 180 डिग्री, 180 डिग्री को आप क्या लिख सकते हो, टू इंटू नाइन्टी डिग्री, टू क्या है इवन, तो इवन होने पर सेम आ जाता है, टेन का टेन आ गया, क्लियर। तो इसको आप सीधा सीधे लिख सकते हो टेन सी, तो इसके जगह आप यहाँ पे लिख दो tan C equal to tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, clear. आप इसको इधर मल्टीप्लाई कीजिए तो minus tan C into one minus tan A tan B equal to tan A plus tan B. आप मल्टीप्लाई करोगे हो जाएगा minus tan C plus tan A tan B equal to tan A plus tan B, यहाँ पे टेन सी भी आ जाएगा। तो आप इस सी को इधर शिफ्ट करेंगे ना तो ये हो जाएगा tan A tan B tan C equal to tan A plus tan B plus tan C. अब देखिए आपको इसके नीचे tan A tan B tan C से, तो आप डिवाइड कर दो, dividing by tan A tan B tan C. तो आप जब डिवाइड करेंगे तो ये क्या बनेगा, tan A tan B tan C upon tan A tan B tan C equal to tan A plus tan B plus tan C upon tan A tan B tan C. अब देखिए ये टर्म और ये टर्म कैंसिल, ये तो आपका वन बन जाएगा, ऊपर में क्या बनेगा tan A plus tan B plus tan C upon tan A tan B tan C. तो देखिए आप इसकी पूरी वैल्यू आपका क्या आ रहा है वन, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।